Hello guys, this is me Vasim Memon और फिर से हाजिर हूँ मैं आपके साथ एक नया वीडियो लेकर। गाइस, आज हमारे ट्रांसफॉर्मेशन का लास्ट डे है और आज हमें बैक वर्कआउट परफॉर्म करना है। और मैं आपको एक बात यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि जितने भी मैंने ट्रांसफॉर्मेशन रिलेटेड वीडियोस बनाए हैं वो आपको वो वर्कआउट जो है वो वर्कआउट आपको 1.5 मंथ आपको फॉलो करना है। और उसके बाद अगर आप चाहते हो कि मैं दूसरी एक सीरीज़ बनाऊँ ट्रांसफॉर्मेशन रिलेटेड, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर मुझे ज़्यादा कमेंट आए तो मैं दूसरी सीरीज़ भी बनाऊंगा ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर। सो ये जो वर्कआउट है वो आपको 1.5 मंथ फॉलो करना है, जितना कि मैंने आपको दिया है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. इसी तरह आपको 1.5 मंथ फॉलो करना है। उसके बाद अगर आप बोलोगे तो मैं आपके लिए दूसरी सीरीज़ बनाऊंगा ट्रांसफॉर्मेशन की। सो आज हमारा लास्ट डे है ट्रांसफॉर्मेशन का, बैक वर्कआउट का, और उसके बाद यही वर्कआउट आपको 1.5 मंथ तक कंटिन्यूसली फॉलो करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए हुए। गाइस, यहाँ पे हमारे पहले एक्सरसाइज होने वाली है डेडलिफ्ट। और जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में स्क्वाट्स में भी शूज़ निकाल डाले थे, उसी तरह शूज़ निकाल के हमें डेडलिफ्ट लगानी है, क्योंकि स्क्वाट्स और डेडलिफ्ट ये दोनों ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें हमारी फीट फ्लैट होना बहुत ही ज़रूरी होता है। सो आपका शूज़ अगर ज़्यादा हील वाला हो तो आपको शूज़ निकाल कर ही ये एक्सरसाइज को लगाना है। और हम यहाँ पे पहला सेट जो है वो वार्म अप सेट लगा रहे हैं और उसके बाद हम दूसरा एक वार्म अप सेट लगाएंगे, then हमारा वर्किंग सेट स्टार्ट होगा। और इसके भी हमें 3 सेट 12, 10, 8 रिपीटेशन परफॉर्म करने हैं। और गाइज, ये कंपाउंड मूवमेंट एक्सरसाइज है, इसमें आप 1 रेप मैक्स तक भी लगा सकते हो।
Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
अब हम वर्किंग सेट स्टार्ट करेंगे जो कि हमारा पहला वर्किंग सेट है, और इसी तरह आपको 3 सेट लगाने हैं वर्किंग सेट के।
'Cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
इसके बाद हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज होगी लेट पुल डाउन और इसके भी हमें 3 सेट 12 10 8 रिपीटेशन लगाने हैं। अब हमें इसका सेकंड सेट लगाना है और गाइस हर एक सेट के बाद आपको 35 या 40 सेकंड का मिनिमम रेस्ट लेना है। Then हमारी थर्ड एक्सरसाइज होगी केबल सिंगल आर्म रो। इसमें हमें ईच हैंड 12 10 8 रिपीटेशन लगाने हैं
And I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet.
और उसी तरह जैसे आप देख रहे हो हमें दूसरे हैंड में भी सेम रिपीटेशन लगाने हैं।
Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
अब हमारी फोर्थ एक्सरसाइज होगी बारबेल बेंट ओवर रो। और हाँ गाइस, इस एक्सरसाइज में आपको अपनी बैक का ख्याल रखना है, अपनी बैक बिल्कुल ही स्ट्रेट रखनी है, अपनी चेस्ट को आउट रखना है और ऊपर ब्रीथ इन ब्रीथ आउट का ख्याल रखना है।
Where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet.
उसके बाद हमारी लास्ट एक्सरसाइज है cable straight arm pull down. और हाँ गाइस, हमें हर एक एक्सरसाइज के 12 10 8 रिपीटेशन 3 सेट लगाने हैं और 35 या 40 सेकंड का रेस्ट लेना है।
और यहाँ पे हमारा बैक वर्कआउट फिनिश होता है। अगर आप वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो ऑब्वियसली आपको वीडियो पसंद आया ही होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरी चैनल को, इंस्टाग्राम पे जाकर मुझे फॉलो करो और वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ भी मेरा वीडियो शेयर करो। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।